नमस्कार, Quick India चैनल में आपका स्वागत है। Aaj ke is video me ham आपको बताने वाले हैं कि स्नैपचैट पे मैप का ऑप्शन क्यों दिया गया रहता है और इसको कैसे यूज करते हैं और इसको यूज करने से क्या-क्या बेनिफिट है, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। इसको यूज करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में स्नैपचैट ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे में भी एक मैप का ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पर आपको एक जगह और मैप का ऑप्शन दिखेगा। इसके लिए आपको ऊपर में जो प्रोफाइल आइकन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक मैप का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको इंटर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको लोकेशन का परमिशन मांगेगा, तो सिंपल आपको इनेबल लोकेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको ओके पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो भी आप जहाँ पर भी होंगे यहाँ पर आपका लोकेशन टैग कर लेगा। और यहाँ पर अगर आप किसी भी फ्रेंड का लोकेशन देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको फ्रेंड्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप किसी भी फ्रेंड का लोकेशन देखना चाहते हैं तो यहाँ पर सिंपल अभी ऐड फ्रेंड के ऑप्शन पे क्लिक करके उसको यहाँ पर आप ऐड फ्रेंड कीजिएगा तो उसको रिक्वेस्ट जाएगा। उसके बाद अप्रूव करेगा तो अब उसका आप रिक्वेस्ट वहाँ पर आप उसका लोकेशन देख सकते हैं कि वहाँ पर वह कहाँ पर अभी है। उसके बाद अगर आपका कोई भी फ्रेंड अभी ऑनलाइन होगा तो उसका यहाँ पर आप उसके प्रोफाइल पे क्लिक करके उसका लोकेशन देख सकते हैं। या आप वर्ल्ड में किसी भी चीज़ का अपडेट यहाँ पर देखना चाहते हैं, उसका यहाँ पर लोकेशन देखना चाहते हैं तो यहाँ पर सिंपल आप फेमस चीज़ को यहाँ पर आप उसका लोकेशन देख, देख सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर आपको जो भी देखना है यहाँ से आप उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ से हम इसको कट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन मिलता है तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है गोस्ट मोड, यानी कि इस पर जब टिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप जब भी यहाँ पर इनेबल कीजिएगा, यहाँ पर आप स्नैपचैट ऐप को ओपन कीजिएगा और यहाँ से आपका लोकेशन ऑन रहेगा तो यहाँ पर वह आपका जो लोकेशन है वह नहीं देख पाएगा, यानी कि वह आपको ट्रेस नहीं कर पाएगा। सिंपल अगर आप इसको यहाँ से अनटिक कर देते हैं तो यहाँ पर आप जब भी ऑनलाइन हो हुइएगा तो यहाँ पर वह आपका लोकेशन देखने लगेगा, वह आपको ट्रेस करने लगेगा। तो यहाँ पर आपको चेक कर लेना है कि यहाँ पर आप अपने फ्रेंड को अपना लोकेशन दिखाना चाहते हैं या आप अपने गिने चुने फ्रेंड को यहाँ पर अपना लोकेशन दिखाना चाहते हैं या यहाँ पर आप जिसको चाहते हैं उसी को लोकेशन दिखाना चाहते हैं और बाकी किसी को नहीं दिखाना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलता है, आप अपने अनुसार इसको यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से हम बैक करते हैं। उसके बाद आपको इतना करने के बाद यहाँ से आपको यहाँ पर जो प्रोफाइल आइकन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक कर देना है और फिर से आपको यहाँ पर जो यहाँ पर आपका लोकेशन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक कर देना है, मैप के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसको कट करना है। तो चलिए यहाँ से हम इसको बैक कर देते हैं और यहाँ से आपको बैक करने के बाद फिर से आपको प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो यहाँ पर यहाँ पर मैप का ऑप्शन दिखना दिख रहा है आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप करेंट में जहाँ पर भी हो होंगे वहाँ पर आपका लोकेशन दिखाने लगेगा कि आप इस जगह पे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी हम तुर्की में है, तो यहाँ पर मेरा अभी तुर्की में लोकेशन दिखा रहा है। यहाँ पर हमको कोई भी यहाँ पर ट्रेस कर सकता है कि यहाँ पर कहाँ पर अभी है। तो आपको पता चल गया होगा कि स्नैपचैट पे मैप का ऑप्शन क्यों दिया गया रहता है और इसको कैसे यूज करते हैं और इसको यूज करने से क्या-क्या बेनिफिट है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।